नमस्कार किसान दोस्तों फार्मिंगरिया यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है बहुत सारे किसान भाई कोमेंट कर रहे थे कि हमें सेकेंड हिंड पावर टिलर खरीदना है तो उस बारे में एक वीडियो बनाए तो ये वीडियो आप सभी लुगों के लिए बहुत ज्यादा खास होने वाला है अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादे से ज्यादा से शेयर कीजिए तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं पहले नमबर पर बात करते हैं यह केंखो का? केंव्येंट इसका आप अबरल की को देख़ेएं मेरे ख见न अच्छा में बहुत है, इसे की वीडियो में बहुत है किस्कूप्राइब हो एक ऐसमालोस में आपको थेजिए एब आप रता है ऑर लिपया टायर भी मिल जाएंगे जो कमपड्री के साथ पहले मिलता था छेज़े रोबारा का टायर और इसमें आप इसका जो रोटरी कवर का कंडिशन भी आप देख सकते हैं इसका कंडिशन बिल्कुल सही है और इसके जो रोटरी सप्ट के दोनों तरफ राइट और लेफ्ट जो वे रख्या गया है और इसके जो लाइट के लिए अगर आप हम बात करें तो उसका लाइट का कंडिशन भी बिल्कुल सही है आए दूसरे नमबर पर बात करते हैं इस पावर टिलर के बारे में यह भी आपका कैम को का ही पावर टिलर है लेकिन इसका कंडिशन मुझे थोड़ा सा खराब लगा इसका कंडिशन थोड़ा सा खराब है आप अवरल देख सकते हैं यह पावर टिलर आपका हो गया कैम को का डीजल इयर नैंटी यह पिर आप कहलो कैम को के एमबी टूहंडर यह दोहजर सोला मोडल है यानि कि यह आप तक साथ साल अपना पूरे कर चुका है यह यह भी अभी तक चालू कंडिशन में है इसमें भी आपको 6012 का टैयर मिल जाएंगे लेकिन अगर हम इसका रोटरी कोवर रोटरी सेप्ट के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें थोड़ा सा मोडिफिकेशन किया गया है इसके जो रोटरी सेप्ट में आपको लेफ आइब ने करें जाएगा राइट साइड में टीस्यं की बात करें तो राइट साइड में इन्हों ने अगर इसका प्राइस के मारे सब्सक्राइब इस पाट करता है पर इसका ऑधिम्हासegen बहुत अच्छा लगा इसमें भी आपको यह मिल जाएंगे यह भी आपका केम को केम भी टूहंडेड डिजल यार 90 मोडल पावर टिलर है यह आपका दो हजर पंदरा मोडल है यह भी आपका साथ साल पूरा कर चुका है अगर हम इसका अभरल लुक और अभरल कंडिशन के बारे में बात करें यह अभी भी चालू कंडिशन में और हम अगर यहां पर कर देखने को मिल रहा था लेकिन इसमें आपको यह देखने को नहीं मिलेगा हम इसका बैरिंग का बात करें तो बेरिंग और बहुत हीड और राइट दोनों साइड का और उसका चैन कवर का भी कंडिशन बिलकुल सही है कहीं से भी इसमें कोई ग्यार्व लीकेश नहीं हो रहा है अब हम चोथे नमबर पर बात करने बाले हैं ग्रीफ पावर टिलर के बारे इसमें आपको company fitted liner piston नहीं मिलने बाला है क्यूंकि इसमें एक बार liner piston चेंज हो चुका इसका अगर प्राइस का बारे में हम बात करें तो इसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा काम रखा गया है इसका प्राइस है बहुत ही ज़्यादा काम ओनली 30,000 रूपीज अगर आप इस पावर्टलर का पार्फोमेंस देखना चाहते हैं तो इसका एक वीडियो का लिंक आपक और आप सभी लोग कॉमेट करके जरूर बताइए वीडियो आपको कैसा लगा ताकि हमें मोटिवीशन मिल सके और भी ज्यादा क्वालिटी वीडियो आप लोगों को प्रोभाइट करने के लिए